दोस्तो जुलाई का मन्थ बहुत पावन है, 7th जुलाई को गुरु जी का बद्दे होता लेकिन मैं गुरु जी के बद्दे के नेक्स टे गुरु जी के बद्दे सेलिप्रेशन में गई थी, कोई मुझे ले गया था बहुत प्यार से और अब भी पूरा जुलाई का महिना ज जैनम निन मुबादत, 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 जैनम निन मुब अच्छा वाला ढॉगी जो होता है कभी घर के बार सुस्सु निकारता अपने घर के बार कोई सुस्सु निक проблема कहते हैं mindfulness बहुत जादा जरूरी है कोई भी काम को करो तो एक ही काम को करना चाहिए लेकिन हमारे दिमाग में सो बाते चलते हैं इसी तरह से में राइ स्पॉल करने को रग गई और कुछ और काम करने लगी जिससे की सारा पानी फैल गया तो मेरे को रेस्पी बनानी है एक तो म रेनी सीजन है और इतना चिप चिप मौसम है ना बारिश अच्छा से नहीं हो रही है जितनी भी हो रही है लेकिन साथ में चिप चिपा करने जादा है कि आपको कुछ भी करो बाहर जाओ या किचन में आओ तो बहुत ज़्यादा श्रटिंग होती है तो दोस्तों आज मैं है है और सोई में आपने केचन में आ यहँँ हूद कि कैश्ञाद में आपको बताया था कि मैं यह सुछी के लिए स्टिकी राइस मंगवाए हैं और मैंने आपको यह भी बताया था कि मैं सुछी बनाने से पहले ठाइ डेज़ट बनाने वाली हूँ जिसका नाब है मैंगो स तो यह थाई खीर की तरह बनता है हम बनाते हैं नौर्मल दूद में खीर और यह राइस बनाते हैं और यह इत्रा यम्मी होता है मैंने पहली पर खाया था सिदान के पास सिंगापूर में और वैसे थाई फूड मुझे बहुत पसंदा मतब थाई क्यूसर मेरा फेवरेट है त तो आज लेफ्ट वावर में खाने वाली हूं थाई ग्रीण करी और राइस मैंने अभी बनाई है और बनाते हैं और सारा पानी सारा फैल गया तो उसको साफ किया है तो दोस्तों चलो बनाते हैं और यह इतनी असान और शान ना रस्पी है ना कि अगर आप एक बनाएंगे और बचों को खिये खुदखाएंगे तो आप फोसकता है आप आसान अफर हके स्यों इसे मैंगो का सीजन है तो जब तक मैंगो का सीजन हम्हरन इससे बहुत बना लीजिए तो मैंब ना शुरू करती ही तो je000-chi 세बत को पहले है इसको फोना ओता है बहुत अच्छी कां से इसको पांचे दफा कम से कम दोओंगी ताकि सारा स्टार्च निकल जाए और इसके बाद से एक घंटे के लिए फिको दूँगे देखोंगार, इसलिए में 100 ग्राम राइस ले रही है दोस्तों इसको बहुत प्रजाबं ना इसको अच्छी तरह लेकर किया पनाती है न। इसके इसको बोलते है मैंगो embargo तो मैंने अब इसको च older कर लिया है तीन चार दफा और यह लास नहीं पांच दफा तो अब इसको चारा से वो आप लिया है अब इसमें न जितना मेरा राइस थे स्थें सौ क्राम तो इसमें दो को टोरी भर के मैं वह दार रहे हूं पाली और इसे धक रख रहे हूं कोकुनेट मिल्क, मैंगो, वन चमच कॉन स्टार्च और शुगर ड़ेगी हम लोग यूज करते हैं ब्राउन शुगर बट मेरे पास और इसी दूसरी शुगर भी बढ़ी हुई है तो वो निकाल देती हूं तो यह वरी गवर्मेंट शुगर है क्योंकि और गैनिक शुगर है और बहुत ही जदा मट मैले से कलर की है उसका शुगर की बड़ी कहाई है कि पहले हम लोग को राशन पर शुगर मिलती थी जो की कोटा होता था गवर्मेंट की तरह से तो हर फामली मेंबर क्या अलग अलग हुँक्त बनावा था कितना कितने किती मिलनी है तो वह रिणा खतल वहाう को बास है हम लोगों केमिकल प्रॉसस्टे से जदा गुजड़ी होती है तो आप वह शुगर के भी हमनुत ही हिए ब्राउन शुगार पर जो की हेज़के लिए अच्छी है यह और गैनिक शुगर है क्योंकि यह प्रॉसस में घुज़ी हुई तो हम यहुखर हुग यूज़ करेंगे तो मैं बनाती जाती हूँ आप देखते जाओ इसको साइट पे पैन हमने रख दिया है और यह जो 100 ग्राम राइस है ना अली जो ट्रौ में को जहां ज्यादा जो राइस थे और यह दो कटोरी भर के पानी डाला हुआ इसको और इसको दाल दे इसको और इसको हरकी आग पे हम बॉइल करने के रख देंगे और इसको ठक देखते हैं और गयास कर देते हैं सिंपे अब यह उबलती रहती है और इन बिट्वीन हमको कुछ भी नी करना हम इसके बॉइल हो जाने का पहले इंचार करते हैं मैं ने मेरिय अपानी थोड़ा सा मुझे लगना है यह इन जगाक्षनी की वेड मुद्वीनित कर लिजी में ऑंग आर टिया है पड़ा है इसको खोल लेते हैं क्योंकि इतना coconut milk लग जाएगा तो दोस्तों इसके लिए हमने तो आप शुगर अपने अंदाजे से डाल सकते हैं मैं शुगर कम लेना चाहती हूं इसमें शुगर डलेगी और क्योंकि सॉस बनेगी सॉस में भी शुगर लगेगी तो प्रसस शुरू करती हूं तो आपको दिखाती हूं यह राइस रेडी हो गए है और अब मैंने गैस मैं अब इसको ट्रांसफर कर लेती हूं एक बोल में क्योंकि इसी पैन को मैं दुबारा यूज करने वाली हूं तुबारा से यह पैन को रख दिया है गैस के ऊपर और राइस को तो मैंने निकाल लिया था इसमें बस 1500 ग्राम हम लोग यह 250 ml तो हम 250 ml ने लेंगे हम 150 ml इसमें और इसके अलाबा इसमें जाएगा एक पिंच सॉल्ट अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं थोड़ा सा ही इसको गरम करेंगे तो इसको बॉल आ जाता है अब इसमें सारे स्टिकी राइस इसमें डाल देते हैं और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं और थो ने पैन रखतीया है, और बाकी बचावा दूढ कोनत मिल्क इसमें डाल दिया एक चमच कॉन स्टाज को पानी में डाल के इसमें डाल दिया है और साथ साथ में इसमें मैंने 2 चमचच शुगर के डाले हैं और 1 पिंच ज्ट्वेस में नमक की डाली है, यह त्यार हो जाएगा, का मैंने थोड़ा ज्यादा गाडा कर दी अब कम गाडा कर सकते हैं तो यह मेरी जो है मेरा का है स्वारी हो गयाए शटिकि unde से भी ठीट है है उसके बाद खुद अपनी शकल देख रहेंगे और उसके बाद हम ये स्टिकी राइस को इसमें डालेंगे अब किसी बी तरा से आप चाहों तो बहुत अच्छी तरा से सजाद हजा सकते हो यह मैंने ठी सर्विंग बनाई है यहां लगा दिना है या क्या करें हाथ हमारे भंवे है। यह देखो। हमने ऐसे डाल दिया। है ना जी तो इसको सुन्दर सा सजा लेते हैं। तो साथ में यह मैंगो रख दिया है। जैसा चाहो इससे सजा सकते हो अपनी मर्जी से आपका दिल करें तो आप इसको और अच्छी तरा से सजा सकते हैं अच्छी तरा से जितना मर्जी सजा लीजिए ये आपके ऊपर है इसको हटा देते हैं और ये देखो ये शेड भी बढ़ रहा मेरा हाथ का तो ये देखो अच्छता से सजा दिया है पैन में सही न हम सॉस ले लगते हैं और सॉस को इसके उपर ऐसे डाल देते हैं ठीक है थोड़ा सा मैंगो पर डाल देते हैं सही न अब हमने कुछ सेसमी सीर्ज लिये हैं जो की ब्राउन और ब्लैक है वो थोड़ा से इसके उपर डाल दिये और साथ में इससे सुन्दर से पत्ते से हमने सजा दिया है आप कोई भी पत्ता ले सकते हैं हमारे पास तो और गे अब कैसी लगी अब कैसी नहीं लगी वो तो मुझे पता नहीं लेकिन मैंने सजा लिया है और क्योंकि यह बहुत यम बनता है अब इसको कैसे खाना है हमने तो पहले से मैंगो डाल दिया इसके उपर तो हम इसको ऐसे ले लेंगे और हम आखे मेरी पहले से बंद होगी क्योंकि यह बहुत टेस्टी होता है मतलब अगर मैंने इसको डाल दिया है प्लेट में तो अभी डिनर करना है लेकिन डिनर से पहले डिजट हो रहा है अबको भी खाना है आपको खाना है जो खाना है DHAR कर जो दोस्तों सच कहरें हों यह इतना यंऑ नविल्याасть गच्चा है और यह वाला मैंगो तोड़ा सा ज्यादा राइप है तो इसके साथ न और यह सौर्स के रिला यह नहिए Bowl मिला और व्हागि झाल झाल